हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो मैं यूट्यूब चैनल आज की इस वीडियो मैं आपको अमेरिकन स्टाइल होम डिजाइन बताऊंगी मेंस ओपेन वाल्स डिजाइन तो देखिए आप घर का डिजाइन यह आपका फ्रंट वीव है देखिए यह आपका फ्रंट है एंड यह आप अभी स Dwight यह आपका बालकनी है अब देख सकते हैं यहाँ पर स्विमिंग पूल आद यहाँ पर जूला और यहाँ पर गार्ण चैर भी लगा हुए है कि का अ यहां पर लेंप लाइट भी लगे हुए है और फ्लावर्स भी लगे हुए है तो मैं आपको इसको सिधे से बताती हूं आप इसको सबसे पहले टॉप से देखिए यह आपका टॉप से हैं देख सकते हैं इसको आप प्रंट से देखिए प्रंट से कुछ इस टाइप का यह दिखेगा तो चलिए मैं आपको घर के अंदर लेके चलती हूं यह आपका होम है यह आपकी कार पार्किंग एरिया है यह आपका एंट्री डोर है एंड यहाँ पर आपका एक चपल रखने के लिए यहाँ पर स्टैन भी दिया हुए है यहाँ पर विंडोस लगी हुई है ग्लासेस वाली लाइट्स भी लेगे हुई है तो चलिए सिधे घर के अंदर चलते हैं देखिए यह आपका घर है तो यह आपका किचन और यह आपका बैड्रूम मैं इसको टॉप से दिखाती हूँ आप देख सकते हो है यह आपका बैड्रूम है जो कि ग्लास यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर यापका बैड्रूम है यहाँ विंडोस लगी हुई है यहां पे dressing table यहां पे रखा हुआ है और यहां पे lamp भी लगा हुआ है यहां पे अलमारी भी है यहां पे इसके just front side आपका यह tv भी लगा हुआ है कि आप देख सकते यहां पे ऋपर में जूमर भी लगा हुए है यह देखिया ऊपर में जूमर लगा हुए है। इस के बाद आप जैसे ये और यहां पे एक डाइनिंग टेबल रखा हूना है देखिए ये शच्टेटाइबल लब टॉप रखी है और यहां पे वाल वाल पेपर लगा हूए है यहाँ पे भी a clock है फिर यहाँ पे wallpaper है यहाँ पे lamp लगी हुई है ceiling lamp यहाँ पे आप देख सकते हैं dining hall पे and यहाँ पे kitchen के बीच यहाँ पे partition लगा हुआ है फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं यह आपका kitchen area है यह आपका fridge है यह आपका ceiling lamp लगा हुआ है यह आपका store है and then यह आपका microwave है और यहाँ पे आपका यह wash basin लगा हुआ है तो यह आपका हो गया hall का area फिर जैसे ही हम यह वाले जो बीच के बीच में एक door दिया हुआ हुआ है उसके साथ जाते हैं जैसे यहाँ से entry करते हैं तो यह आपका कुछ ऐसा open होगा फिर आपके left side में यहाँ पे stair लगी हुई है गोल stair सिढ़ी लगी हुई है आप देख सकते हैं यहाँ पे सिढ़ी लगा हुआ है मैं फिर से बताती हूँ यह आपका यह आपका सिढ़ी यहाँ पे सिढ़ी रखा हुआ है और इसके जस्टल आपका यह देखें यहाँ पे यह आपका है टॉयलेट वाला portion है यह जो लास्ट में मैं आपको इसको presentation की रूप में बताती हूँ सिढ़े तो आपको समझाएगा यह हमारा सामने का एरिया है जैसे हम यह इसमें इंटर करेंगे देखें यह आपका इंट्री हैं यह आपका जैसे यह आपका लेप साइड है लेप साइड के एरिया में आपका डाइनिंग टेबल यहाँ पर स्टुटी टेबल रखी हुई है और डाइनिंग टेबल के सामने यहाँ पर आपका एक पार्टिशन गेट है दोर है उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर किचन एर रखा हुई है तो हम धी हॉल पे एक कॉर्णर पे और सुफा की हुई है देखिए यहाँ साइड विंडोस रखी हुई है यहाँ अपर देख सकते हैं यहाँ टेबल भी रखा हुए और यहाँ पर यहाँ पर पार्टिशन लिए गा यह उसके बाद आपका आता है बैडरूम एरिया, यहाँ पर आप देख सकते वाल पर टीवी लगी हुई है, फिर यहाँ पर एक अलमीरा भी है, दबल बैड यहाँ पर है आप देख सकते हैं, अब देख सकते हैं, एक ड्रेसिंग टेबल एंड लैंप भी दिया हुए है पीर हम चलते हैं यह जो दोर दिया है इस पर जानी है तो इस पर चलते हैं अब देख सकते हैं यह दोनों विंडो दो विंडो दी हुई लेफ्ट और राइट वाली आपकी बैडरूम के हैं लेफ्ट वाली आपकी किछन के हैं तो लेफ्ट साइड हम मुड़ेंगे तो यहां पे एक दोर दिया है देखे, डोर है यह एक तो हम चलिए चलते हैं यह तो यह आपका आता है यह आपका है बात्रो मेरिया अब देख सकते हैं लगा नलगे मिलेगा टॉलेट, फिर जैसे हम राउंड होते हैं, अब देख सकते हैं, आपका कुछ ऐसा टाइप दिखेगा, तो जैसे बातरूम से आप पहार आएंगे, तो यहां पे एक सोफर रखी हुई है, और यहां पे एक उपर फ्लोर जाने के लिए सीधी लगा हुआ है, वहां पे भी आप यहां पे आपका यह डोर, बालकनी साइड उपन होते हैं, यह आप देख सकते हैं, यहां पे एक स्विमिंग पूल लगी हुई है, और यहां पे फ्लावर्स एंड लैम भी लगे हुए हैं लाइट सी, यहां पे इसको राउंड साइड दिखाती हूँ, यहां पे गार्डन लगा हुए है, फिर यहां पे एक जूला भी लगा हुआ है, गार्डन जूला, देखें, यह कुछ ऐसा दिखेगा, आप देख सकते हैं, यह आपका बैक साइड है, होम के बैक साइड, मैं इसको चारो राउंड से बताती हूँ आपको इसको, देखें आप, यह फ्रॉंट एरिया है, यह देख सकते हैं, यहां पे स्टार्टिंग में आपके, यह पी टाइल्स लगी हूए है, देन यह आपका यह ग्रास लगी हूए है, गार्डन है, तो आप देख सकते हैं, यह आपका, होम डिजाइन है, फिर्स्ट फ्रॉर के हैं, पिर मैं आपको लेके चलते हैं, इसके लेस्ट साइड बैक पर आप देख सकते हैं यह आपका कुछ ऐसा तो आसा करती हूं आपको यह अच्छा लगा हो हम डिजाइन यह सारे आपके अमेरिकन टाइल फोम डिजाइन है यहापका बात्रूम सारे ओपन वाल फिस्टम यहापके है बस बात्रूम बस यहाँ पर सेपरेट है यहाँ पर भी हमने यहाँ पर दो पार्टिसन यूज किया है आप देख सकते हैं क्लासेस का एन बात्रूम में भी यहाँ पर दो पार्टिसन यूज किया है देखिए आप यहां पे भी आपका एक सोफ़ा लगा हुए हैं हम देख सकते हैं यहां से बाहर का नजारा ऐसा दिखेगा तो आसा करती हूं आपको यह वीडियो अच्छे लगा हूँ प्रेजान थैंक्स वज वजाएं आपको यह वीट आपको यह वीडियोग अपका प्रेशे लगा प्रेश लूगा यह तो आपको यह वीडियोग बाद क्या नेखते हैं